पाँच ऐसे सवालों के जवाब जो उर्फी जावेद ने मेडिया में दिये जो आपको जरूर सुनने चाहिए अपने अतरंगी ड्रेसिंग स्टाइल के लिए जाने जाने वाली उर्फी जावेद के जवाब भी ऐसी डेडे मेडे हैं आईए आपको ऐसी कुछ जवाब सुना जैसे मैं कपड़े पहनती हों इसे देखकर कोई मुस्लिम लड़का मुस्से शादी करेगा भी नहीं बहुत से लोग कहते हैं कि उर्फी जावेद बिल्कुल सही कह रही है क्योंकि मुस्लिम लड़कियों को आज भी बुर्खे में रहने के लिए मजबूर किया जाता है और उर्फी ने कहा कि वो रनवीर को बहुत पसंद करती हैं और कभी रनवीर को लगे कि उसे दूसरी बीवी की जरूरत है तो मैं हमेशा तयार हूँ लेकिन दीबिका के होते हुए रनवीर को कभी दूसरी बीवी की जरूरत नहीं बढ़ेगी देखते हैं जो उनके उपर गलत कॉमेंट करते हैं उन्हें बाइकाट क्यों नहीं करते हो नमबर चार जब पब्लिक स्पोट पर उन्हें कई रिपोर्टर्स ने खेल लिया और सवाल किया कि आप अगली बार ऐसा क्या पहनेंगे कि सब सप्राइज हो जाएं इस पर उर्फ करते हैं इसलिए मैं जान बूझ कर ऐसे कपड़े पैंती हूं का कि उन्हें सच में मुझे ट्रोल करने का मौका मिले और उन लोगों से मुझे कोई फर्क भी नहीं बढ़ता नमबर 6 एक मीडिया वाले ने उर्फी से सवाल किया कि आप ऐसे छोटे छोटे और सैमी न्यूड कपड़े पैंते हैं इससे बच्चे बिगड नहीं जाएंगे इस पर उर्फी अपने अंदाज में कहती है कि क्या रमायन देखने से बच्चे सुधर जाते हैं जो मुझे द चलते हुए जब उर्फी को कुछ रिपोर्टर्स ने कैच किया तो उनसे देश में चल रहे धर्म के मुद्दे पर पूछा गया तो उर्फी ने कहा कि धर्म बना था लोगों के भले के लिए लेकिन कुछ लोगों ने उसका गलत इस्तमाल किया मैं धर्म के खिलाफ नहीं तो वो पढ़ाई लिखाई साइन्स स्कूल और डवलप्मेंट से भी जादा जरूरी हो जाता है तो मुझे वो पसंद नहीं है आगे वो कहती है कि मान लोग के पूरी दुनिया हिंदू या मुस्लिम हो जाए तो इससे क्या होगा क्या इससे हमारा विकास हो पाएगा क्या इससे गरीबी खत्म हो जाएगी यह सिर्फ बकवास है सभी लोगों को सिर्फ देश के विकास पर ध्यान देना चाहिए